Vimal presents Cyber Vaar, her screen crime scene streaming free on Voot. Download the app now.
साल 1985 कनाडा के Montreal एयरपोर्ट से एक फ़्लाइट टेक ऑफ करती है। इस फ्लाइट का डेस्टिनेशन था या डेस्टिनेशन थी Mumbai, लेकिन बीच में फ़्लाइट में London में हॉल्ट लेती है, इसलिए फ़्लाइट आयरलैंड के एयर स्पेस में घुसती है, एंटर करती है। आयरिश कोस्ट से करीब 200 मील दूर जब प्लेन अटलांटिक महासागर के ऊपर था, अचानक रडार पर से गायब हो जाता है। अनहोनी की आशंका सही साबित होती है। बाद में प्लेन इकतीस हज़ार फीट की ऊंचाई से सीधा समंदर में जाके गिर जाता है और बयासी बच्चे, चार नवजात समेत तीन सौ उनतीस लोगों के लिए अटलांटिक उस दिन कब्रगाह बन जाता है। वहां से करीब एक हज़ार मील दूर टोक्यो के एयरपोर्ट पर उसी दिन एक और घटना होती है। इस प्लेन हादसे से करीब एक घंटा पहले ही टोक्यो में बैगेज एरिया में एक बम फटा और दो लोगों की जान चली गई। जब तहकीकात शुरू हुई तब किसी ने सोचा भी नहीं था कि इन दोनों हादसों का आपस में एक गहरा कनेक्शन था। बाद में पता चला कि इस साजिश का निशाना था भारत और साजिश को जिसने अंजाम दिया था वो था आतंकी संगठन Babbar Khalsa. नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी ऐतिहासिक कहानियां। आज तेईस जून का दिन है और आज की तारीख का संबंध है एक Plane crash से। शुरुआत घटना के एक दिन पहले से करते हैं, 22 जून से। क्या हुआ था उस दिन? उस रोज मंजीत सिंह नाम का एक आदमी सुबह आठ बजकर पचास मिनट पर वैंकूवर एयरपोर्ट पर पहुंचता है और मांग करने लगता है कि उसका बैगेज चेक इन करवा दिया जाए। मंजीत के टिकट में नाम एम सिंह दर्ज था। मंजीत को वैंकूवर से टोरंटो तक फ्लाइट पकड़नी थी, जहां Air India flight 182 सम्राट Kanishka में उसका टिकट बुक था। ये वो ज़माना है एयर इंडिया का जब जो 747 होते थे उनके इस तरह के बड़े-बड़े सम्राटों के नाम दिए जाते थे, उसमें से एक है Kanishka. Kanishka का आखिरी डेस्टिनेशन इंडिया था, इंडिया थी, जैसे भी था थी, उसमें कंफ्यूज मत होइए। डेस्टिनेशन भारत आना था उस प्लेन को और उसे बीच में London में एक स्टॉप लेना था। मंजीत चाहता था कि उसका बैगेज सीधे एयर इंडिया की फ्लाइट में चेक इन कर दिया जाए, लेकिन टोरंटो में उसे दोबारा परेशानी न उठानी पड़े। लेकिन दिक्कत ये थी कि मंजीत का टिकट वेटिंग पर था। एयरपोर्ट एजेंट जेनी एडम्स ने मंजीत को बताया कि वेटिंग टिकट पर वो डायरेक्ट बैगेज को चेक इन नहीं कर पाएंगी, लेकिन मंजीत ने की जिद। चूंकि उसका टिकट बिजनेस क्लास का था, इसलिए काफी आनाकानी के बाद जेनी चेक इन कराने को तैयार हो गई कि वैल्यूड कस्टमर है, जाने दो, और मंजीत का लाल रंग का सूटकेस चेक इन करा दिया गया। इसके बाद शाम चार बजे प्लेन में बैठकर तीस लोग वैंकूवर से टोरंटो पहुंचते हैं ताकि Kanishka में सवार हो सकें। मंजीत का बैग भी पहुंच जाता है, लेकिन मंजीत नहीं, वो फ्लाइट में बैठता ही नहीं है। टोरंटो में एयर इंडिया का स्टाफ सामान की चेकिंग कर रहा था जब इत्तेफाक से एक्सरे मशीन खराब हो गई। एक हैंड हेल्ड स्कैनर से सामान को चेक किया गया। फिर भी इस दौरान मंजीत के बैग के पास हल्की सी बीप की आवाज़ भी आती है, लेकिन कर्मचारी उसे इग्नोर कर देते हैं कि बेल्ट वेल्ट कुछ होगा। मंजीत का बैग इस तरह एयर इंडिया फ्लाइट 182 में चढ़ जाता है Kanishka में।
इसके बाद टोरंटो से Flight 182 Montreal पहुंचती है, जहां कुछ और लोग उसमें सवार होते हैं। अब तक यात्रियों की संख्या हो गई थी 307, जिनमें से दो सौ अड़सठ कनाडा के नागरिक थे और उनमें से लगभग चौरासी बच्चे थे। अंदाजा लगा सकते हैं कि इनमें से अधिकतर भारत के मूल निवासी थे जो भारत अपने नाते रिश्तेदारों से मिलने आ रहे थे। उधर वैंकूवर में 22 जून की दोपहर ये स्क्रिप्ट एक और बार दोहराई गई। अब की एल सिंह नाम का एक आदमी आता है और कैनेडियन पैसिफिक एयरलाइंस में एक दूसरा सूटकेस चेक इन कराता है। ये फ्लाइट टोक्यो जा रही थी, टोक्यो टोक्यो जो भी आप बोलते हो, जहां से एल सिंह ने एयर इंडिया की फ्लाइट 301 में एक कनेक्टिंग टिकट बुक करवा के रखा था। अब की बार भी वही होता है, कैनेडियन पैसिफिक एयरलाइंस के साथ सूटकेस तो टोक्यो तक पहुंच गया, लेकिन एल सिंह नहीं पहुंचता है। ये सूटकेस भी एयर इंडिया की फ्लाइट में चढ़ जाता है, लेकिन यहाँ एल सिंह से गलती हो गई। कनाडा और अमेरिका में डे लाइट सेविंग चलती है, यानी गर्मियों में घड़ियों को एक घंटा आगे कर दिया जाता है। अलग-अलग मात्रा होती है, एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा, समय के हिसाब से, जगह के हिसाब से करते हैं। जिस डे लाइट सेविंग की हम बात कर रहे हैं वो एक ही घंटे की है, और जाड़ों में एक घंटा वापस भी ले लेते हैं वो। उसका आइडिया बेसिकली ये होता है कि आपकी जो घड़ी है उसके हिसाब से डे लाइट ज़्यादा मिले काम करने के जो घंटे हैं उसमें। ये आइडिया, कुछ लोग इसके बहुत क्रिटिसाइज भी करते हैं, इसको लोगों को बड़ा कम्बरसम लगता है एडजस्ट करना, लेकिन वो वहाँ पर का चलन है। लेकिन टोक्यो में डे लाइट सेविंग का नियम नहीं है क्योंकि वो कंट्री छोटी है, लेंथ में है, इसलिए जब सूटकेस टोक्यो बैगेज एरिया में था तब भी उसमें विस्फोट हो जाता है। टाइम नहीं कैलकुलेट कर पाया, चूंकि टाइम लगाते वक्त डे लाइट सेविंग का ध्यान नहीं रखा गया, इसलिए वक्त से पहले सूटकेस में विस्फोट हो गया। इस घटना में दो लोगों की जान गई, लेकिन किस्मत से एयर इंडिया फ्लाइट 301 के सभी यात्रियों की जान बच गई। जिन दो लोगों की जान गई उनकी जान भी कीमती है, लेकिन अगर हवाई जहाज में फटता तो कोई नहीं बच पाता। जिस समय टोक्यो में विस्फोट की खबर आई, एयर इंडिया फ्लाइट 182 यानी सम्राट Kanishka आयरलैंड के आसमान में थी और London की ओर जा रही थी। आयरिश समय के अनुसार आज ही के दिन यानी 23 जून उन्नीस सौ पचासी को सुबह के 9 बजे थे जब एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने पाया कि विमान रडार से गायब हो गया अचानक। अब तब तक किसी को यह बात मालूम नहीं थी कि विमान में विस्फोट हुआ है इसलिए गायब हो गया है, लेकिन अनहोनी की आशंका थी। इसे देखते हुए बचाव दल ने अपना काम शुरू किया। विमान का मलबा बीच समंदर में फैला हुआ था और जब तक बचाव दल पहुंचा उन्हें सिर्फ 141 लोगों की लाशें मिल पाई। इनमें नवजात बच्चे भी थे। बाकी बच्चे लोगों को समंदर की लहरें दूर ले गईं और उन्हें कभी नहीं खोजा जा सका। पोस्टमार्टम में पता चला कि कुछ लोगों की जान ऑक्सीजन की कमी से गई तो कुछ लोग पानी में डूब कर मरे थे। इनमें से अधिकतर लोग भारतीय मूल के थे। जब तहकीकात शुरू हुई तो पूरी कहानी का पता चला कि कैसे एक आतंकी साजिश के चलते विमान को निशाना बनाया गया था। कैसे हुई थी इस आतंकी हमले की प्लानिंग, कौन था शामिल, ये जानने के लिए अब आपको थोड़ा पीछे चलना है। उन्नीस सौ पचासी जून के शुरुआती हफ्ते में राजीव गांधी अमेरिका का दौरा करने वाले थे। तभी Operation Blue Star की पहली बरसी भी आने वाली थी। राजीव की इस यात्रा के दौरान कनाडा में Babbar Khalsa नाम के एक आतंकी संगठन पर खास नजर थी। इसका हेड था Talwinder Singh Parmar. 1970 में तलविंदर कनाडा पहुंचा, वहां उसने स्थायी नागरिकता ले ली। 1978 में उसने Babbar Khalsa इंटरनेशनल नाम का एक संगठन शुरू किया।
ये एक चरमपंथी सिख संगठन था। चरमपंथी ऑब्लिक आतंकवादी, अपनी अपनी समझ के हिसाब से आप इस्तेमाल कीजिएगा। इसकी मांग थी सिखों के लिए एक अलग देश, Khalistan. उन्नीस सौ तिरासी में तलविंदर ने जर्मनी में जेल में कुछ दिन बिताए और उन्नीस सौ चौरासी में रिहा होकर वापस कनाडा चला गया। भारत में उसने पंजाब पुलिस के दो ऑफिसर्स की हत्या की थी, इसलिए भारत सरकार ने उसके प्रत्यर्पण की बहुत कोशिश की, लेकिन कनाडा सरकार राजी नहीं हुई। राजीव गांधी के दौरे से कुछ समय पहले ही कनाडा सीक्रेट पुलिस ने परमिंदर पर नजर रखना शुरू कर दिया था। उन्होंने पाया कि परमिंदर कुछ लोगों से मुलाकात कर रहा था और इनमें से एक शख्स का नाम था इंद्रजीत सिंह रियात। और भी कुछ लोगों के नाम शामिल थे, मसलन हरदीप सिंह जोहल, जो एक स्कूल में जैनिटर का काम करता था, सफाई वाला, रिपुदमन सिंह मालिक, जो कनाडा में सिख कम्युनिटी में काफी रसूख रखता था और Khalistan आंदोलन से अंदर तक जुड़ा हुआ था। इसके अलावा एक और शख्स था अजैब सिंह बागरी। चौरासी सिख दंगों के बाद बागरी ने एक भाषण के दौरान कहा था कि वो पचास हजार हिंदुओं की हत्या करके बदला लेगा। ये सभी पुलिस के रडार पर थे, लेकिन राजीव गांधी का दौरा खत्म होते ही पुलिस ने इन पर से नजर हटा लिया, उनके ऊपर जो सर्वेलेंस थी वो कम कर दी। यहां कनाडा की सुरक्षा एजेंसियों ने भारी चूक कर दी। वो माहौल की गंभीरता को पूरी तरह से अप्रिशिएट नहीं कर पाए, चूक गए। Operation Blue Star और दिल्ली में सिख नरसंहार के चलते कनाडा के सिख समुदाय में भारी गुस्सा था। उस साल हिंदू कैनेडियन नागरिकों पर हमलों की दो चार वारदातें भी हुई। गुरुद्वारे से Khalistan जिंदाबाद के नारे लगते रहे और Babbar Khalsa एयर इंडिया में यात्रा न करने की चेतावनी जारी करने लगा। एयर इंडिया के प्लेन बीच आसमान से टपकेंगे ऐसी बातें सुनाई देने लगी थी, लेकिन कैनेडियन अथॉरिटीज इस मामले में उनींदी रहीं। अगर कैनेडियन एजेंसीज के पर्सपेक्टिव से देखें तो पगड़ी वाले भूरे बिना पगड़ी वाले भूरे लोगों के खिलाफ बोल रहे थे, बहुत ज्यादा वो कनेक्ट कर नहीं पाए। मामला पंद्रह हजार मील दूर एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री का था और सबसे बड़ी बात ये कि गोरे कैनेडियंस का इसमें कोई नुकसान हो भी नहीं रहा था सीधे सीधे। ये वो दौर था जब Khalistan, हिंदू, सिख ये शब्द कैनेडियन लोगों के लिए काला अक्षर बहस बराबर थे, बहुत ज्यादा नहीं समझ थी। यहां तक कि घटना से दो हफ्ते पहले रॉ ने, आर एन ए डब्ल्यू, इसने कैनेडियन सुरक्षा एजेंसियों को इस मामले में आगाह भी कर दिया था। ये बता दिया था कि रॉ ने, आर एन ए डब्ल्यू ने यह बता दिया था कि प्लेन पर हमला हो सकता है, लेकिन फिर भी कैनेडियन अथॉरिटीज ने इस मामले में चूक की। प्लेन अटैक के दिन यानी तेईस जून तक पुलिस ने Talwinder Singh Parmar का फोन टैप किया हुआ था। हमले के चार दिन पहले उन्होंने फोन पर परमिंदर को किसी को कहते सुना कि कहानी लिख दी है। दूसरी तरफ से जवाब आया कि नहीं। इस पर परमिंदर ने जवाब दिया, लिख दो। हमले के एक दिन पहले परमिंदर के पास एक और कॉल आता है जिसमें दूसरी तरफ से कहा गया कि कहानी लिख दी है, देखना है तो आ जाओ। दूसरी तरफ से बोलने वाले शख्स का नाम था हरदीप सिंह जोहल और कहानी लिख देने से यहां मतलब फ्लाइट में टिकट बुक कराने से था।
बम तैयार करने की ज़िम्मेदारी थी इंदरजीत सिंह रियात की। ब्रिटिश कोलंबिया में रहने वाला इंदरजीत Operation Blue Star के बाद सबसे कहते हुए घूम रहा था कि भारत से बदला लेना है। ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा का प्रांत है। उसने बाकायदा बम बनाने का सामान भी लोकल स्टोर से ही खरीदा, लेकिन इस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। कारण वही जो हमने पहले बताया, भूरे लड़ मर रहे हैं, उससे गोरों को कोई दिक्कत नहीं थी। रेशियल कॉन्टेक्स्ट है। इस आतंकी हमले में 331 लोगों की जान चली गई, लेकिन अगले छह साल तक पुलिस किसी के खिलाफ एक्शन नहीं ले पाई, जबकि कॉल रिकॉर्ड समेत पूरी रिपोर्ट उसके पास थी। इसकी वजह थी लापरवाही। पुलिस ने कॉल रिकॉर्ड्स को ट्रांसलेट करवा के ओरिजिनल फ़िल्म को मिटा दिया था, जिसके कारण अदालत में उनके पास पेश करने के लिए यह महत्वपूर्ण सुराग था ही नहीं। पुलिस ने सभी अभियुक्तों के खिलाफ मामला दर्ज किया, लेकिन एक को भी जेल नहीं हुई। 29 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को इंद्रजीत सिंह रियात ने कबूल कर लिया कि उसके पास विस्फोटक सामग्री थी, लेकिन इस मामले में उसे 2000 डॉलर का जुर्माना लगा करके छोड़ दिया गया। इसके बाद रियात अपने परिवार समेत ब्रिटेन चला गया। उधर जापान में हुए बम धमाके के सबूत जापान की पुलिस के पास थे। अंत में जापान में दो लोगों की हत्या के जुर्म में रियात को गिरफ़्तार कर कनाडा लाया गया, जहाँ उसे 10 साल की जेल सुना दी गई। हादसे के 15 साल बाद साल 2000 में पुलिस ने बागरी और मलिक पर केस दर्ज किया। कनाडा में मामला इतना हाई प्रोफ़ाइल था कि इसे एयर इंडिया ट्रायल का नाम दे दिया गया। केस के दौरान एक गवाह की हत्या कर दी गई, जबकि एक को विटनेस प्रोटेक्शन में भेजना पड़ा। अब यहाँ से मामला नाजुक होने लगा और इसीलिए 7.2 मिलियन डॉलर का एक अलग कोर्ट रूम बनाया गया जहाँ सुनवाई कर पाए सेफ। लेकिन सबूतों के अभाव में बागरी और मलिक को रिहा ही किया गया। रियात को इस मामले में पांच साल की और सजा हुई और 2011 में उससे अदालत में झूठ बोलने के मामले में नौ साल की सजा सुनाई गई। एम सिंह और एल सिंह, जिन्होंने एयरपोर्ट तक सूटकेस पहुंचाए थे, उनकी पहचान कभी नहीं हो सकी। इस केस में Talwinder Singh Parmar का रोल प्रमुख था। पुलिस ने उस पर भी केस दर्ज किया, लेकिन सबूतों के अभाव में वो भी रिहा हो गया। इसके बाद परमार पाकिस्तान गया और वहाँ से साल उन्नीस सौ बयानवे में भारत पहुँचा। यहाँ एक पुलिस एनकाउंटर में उसकी मौत हुई। इस घटना ने Khalistan चरमपंथियों के बीच, आतंकवादियों के बीच एक नई थ्योरी को जन्म दिया। इस थ्योरी के अनुसार परमार भारत का एजेंट था और उसने प्लेन गिराने की साजिश इसलिए रची थी कि Khalistan आंदोलन को डिस्क्रेडिट किया जा सके। शुद्ध भाषा में इसी को कहते हैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरी। जबकि भारत में जैन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में पाया था कि परमार कई बार राजीव गांधी की हत्या का प्लान बना चुका था। कनाडा सरकार ने 25 साल तक इस इन्वेस्टिगेशन को खींचा। खर्चा हुआ मात्र छियालीस हजार आठ सौ करोड़ रुपया। पैसे वाले लोग कर दिया उन्होंने। इस मामले में सिर्फ एक शख्स को जेल हुई और साल 2017 में उससे भी रिहा कर दिया गया। प्लेन हादसे की यह घटना या आतंकवादी हमले की यह घटना घर से थोड़ा और नजदीक लगती है जब पता चलता है कि इस प्लेन हादसे में एक्टर इंदर ठाकुर भी अपने परिवार सहित चल बसे थे। ये वही इंदर ठाकुर हैं जो फिल्म नदिया के पार में सचिन पिलगांवकर के बड़े भाई बने थे। इस प्लेन हादसे के बारे में और जानकारी आप तफसील से जानना चाहते हैं तो एयर इंडिया 18 इस नाम से एक डॉक्यूमेंट्री है जो आपको यूट्यूब पर ही आसानी से मिल जाएगी, आप चाहें देख सकते हैं।
आज के लिए इतना ही। तारीख के अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने, हमेशा की तरह, और हमेशा ही की तरह रिकॉर्ड किया था जत्ती ने। देखते रहिए दी Lallantop.